Hello friends, welcome to Sonisvision Legal channel. आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा Trademark Watch Service के बारे में कि क्या है, क्यों ये जरूरी होती है। देखिए, जब आप लोग ट्रेडमार्क फाइल करते हो किसी कंपनी के लिए तो होता क्या है, अगर दो तीन ट्रेडमार्क है तो ट्रैक करना इजी होता है। बट हमारे कुछ ऐसे क्लाइंट्स हैं जिनके 100 प्लस trademarks है, 200 प्लस ट्रेडमार्क है। अब वहाँ पे दिक्कत क्या आती है, ट्रैकिंग में दिक्कत आती है कि कौन सा रजिस्टर्ड हो गया, कौन सा एडवर्टाइज हो गया, किस पे अपोजिशन है, किस पे ऑब्जेक्शन है, किस पे रिप्लाई फाइल करना है या किसका रिन्यूअल कराना है। छोटे क्लाइंट्स के लिए तो बहुत ईजी है दो तीन ट्रेडमार्क में ट्रैक करना, बट जब क्लाइंट्स बड़े होते हैं तो वहाँ पे इशू क्रिएट होता है, क्योंकि वहाँ पे 200, 300, 400 ट्रेडमार्क हो जाते हैं। तो उनका ध्यान रखना, क्योंकि अगर समय पे रिप्लाई फाइल नहीं करा गया या रजिस्ट्री के अंदर रिस्पॉन्स नहीं डाला गया, कोई ऑब्जेक्शन आया, वहाँ पे 30 दिन का समय मिलता है, वहाँ पे टाइम पे रिप्लाई नहीं किया तो पेनल्टी लग जाती है, उससे क्लाइंट्स का लॉस होता है। उसके लिए ट्रेडमार्क अटॉर्नीज या कंपनीज पोर्टफोलियो क्रिएट करती है, इसको बोलते हैं Portfolio Management करना। जैसे स्टॉक्स के अंदर होता है ना, वैसे ट्रेडमार्क के अंदर भी होता है। अब एग्जाम्पल से समझाता हूँ पोर्टफोलियो बनता कैसे। एप्लीकेंट का नाम आ गया, ट्रेडमार्क का नाम आ गया, एप्लीकेशन नंबर आ गया, कौन सा टाइप है, डिवाइस क्या है, वर्ड है, कलर मार्क है। फिर उसके बाद कभी एप्लीकेशन फाइल करी गई थी, इसका स्टेटस क्या चल रहा है, नेक्स्ट इसमें क्या स्टेप लेना है, ये सारी चीज़ें उनके अंदर आती है जिनसे लेटर ऑन ईजिली ट्रैक करा जा सके। अब ये पुराने तरीके थे एक्सेल शीट पे यूज़ करने के। आज के टाइम में काफ़ी सारी लॉ फर्म्स, जैसे हमारी एक लॉ फर्म है, हमारे पास थाउजेंड्स ऑफ ट्रेडमार्क है। अब हम एट अ टाइम उनको कैसे मैनेज करते हैं, हम उसके लिए सॉफ्टवेयर्स का यूज़ करते हैं। उससे फ़ायदा क्या होता है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में मुझे हर महीने दिख जाता है कितनी एप्लीकेशन फाइल हो रही है, रजिस्टर्ड कितनी हो रही है, अपोजिशन कितने में आया है, ऑब्जेक्शन कितने में आया है। उससे ट्रैक करना बहुत ज़्यादा इजी हो जाता है। और इससे फ़ायदा क्या रहता है कि अगर आपको ट्रेडमार्क की वैल्यूएशन निकालनी है तो बहुत ईजी है। सॉफ्टवेयर की मदद से, आप डेटा की मदद से कितने रजिस्टर्ड हो गए, कितने एडवर्टाइज हो चुके हैं, इन सबको देखते हुए trademarks की वैल्यूएशन भी निकाल सकते हो। उनसे काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज मिलता है। अब देखिए, एप्पल जैसी बड़ी कंपनियां, रिलायंस, टाटा, इनके 200-300 ट्रेडमार्क नहीं होते, इनके होते हैं 1000 ट्रेडमार्क, 4000 ट्रेडमार्क, 5000, क्योंकि इतने सारे प्रोडक्ट्स मार्केट के अंदर ही कंपनियां लॉन्च कर देती हैं। उनके मैनेजमेंट के लिए ये सॉफ्टवेयर्स को यूज़ करती है जिनसे ट्रैक रख पाए पूरा अपने I P Rs के ऊपर कि ऐसा तो नहीं है कोई मार्केट के अंदर हमारे ट्रेडमार्क को यूज़ कर रहा है, तो कितने अपोजिशन एक साल में इन्होंने रेज करें उसका भी पूरा ट्रैक रखते हैं। तो ये फ़ायदा रहता है Trademark Watch Service का। अगर आपको इसके बारे में और जानना है तो हमारी वेबसाइट Sonisvision dot in पर आप विजिट करिए। नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर आप अपना कमेंट भी दे सकते हैं, मेरी टीम आपसे कनेक्ट कर लेगी और आप इस नंबर के ऊपर कॉल भी कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दो, तो जैसे ही हम ऐसे काम की इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए लेकर आए, आप लोगों को तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, उसके लिए धन्यवाद।